जै सिया राम दोस्तों, पिछले मंगलवार आपने हिर्दय बसें श्री राम पुस्तक से सुना अध्धय 31 प्रयाग राज इस मंगलवार सुनिये अध्धय 32 चित्र कूट बाल मिकी को किया प्रणाम सीता के संग लक्षमन राम मुनि के अंदर प्रेम समाया ऐसा सुख मुनिवर ने पाया होगा सब का अब उध्धार स्वयम नरायन आए द्वार कैसे हुआ है वन में आना श्री राम से कारण जाना आग्या मा की वन में लाई सारी बातें उन्हें बताई मा कै कै की थी ये आस ऐसे मिला उन्हें वन्वास मुनि से बोले रगकुल राम मुझे बताएं वो स्थान जहां रुके हम समय बिताएं हम तीनों कुछ दिन रुक जाएं कणकण में बस्ते श्री राम पूरी धर्ती आपका धाम काम क्रोध न कोई आस रिदय में उसके करिये वास अभी मान हो ना कोई माया ना ही कोई द्वेश समाया ना हो मद ना छोब न राग वहां विराजें हे रहुराज फिर भी गर पूछें इस्थान मुख में मेरे एक ही नाम चित्र कूट है पावन धाम नदी जहां मंदाकिनी नाम अत्री रिशी रहते हैं वहां अनुसुया का तप है जहां चित्र कूट में करें निवास सादुसंत करते हैं वास सीता लक्षमण और श्री राम अनुसुया के पहुचे धाम चित्र कूट वो पावन धाम जहां रमे रगुनंदन राम तो ये था अध्याय बत्तिस चित्र कूट अगले मंगलवार में सुनिये अध्याय तैतिस सर्वत्र शोक तब तक के लिए बोलिये जैसिया राम